Hi friends, जाई सियाराम, आज हम लोग पढ़ेंगे Standard 12 Commerce, Chapter 1, Graphs in Economics, उसमें एक Topic, Importance of Diagrams and Graphs in Economics. पहले के दो वीडियोज में मैंने आपको Economics का Introduction और इसी Chapter का एक Topic, Diagram और Graph के बीच में डिफरेंस यह समझाया था. अब इस वीडियो में हम लोग आज पढ़ेंगे Importance of Diagrams and Graphs in Economics. So, लेट सी. Importance of Diagrams and Graphs in Economics. Friends, इसके 6 Importance दिये गए हैं बुक में. इस 6 Importance में से कुछ Importance मैंने आपको पहले भी बता दिये हैं. कि हम लोग Diagram और Graph का इस्तिमाल करते ही इसलिए हैं कि जब बहुत सारा डेटा होता है, जब बहुत सारे Numbers होते हैं, तो Lay Persons जो सामान्य इंसान होते हैं, उसको भी हम Economics के Discussion में और Economics के Subject में कैसे Interest ला सकते हैं. तो इतने सारे डेटा को, अगर हम Picture के Through Present करते हैं, तो इसमें Normal जो Lay Persons होते हैं, उनको भी Interest आता है. तो इसलिए जो Economics का Subject में Difficult लगता है, वो Diagram या Graph के Through Present करेंगे, तो एकदम Easy लगेगा. आसानी से हम समझा पाएंगे. तो देखो यहाँ पर First Importance, The Study of the Subject of Economics, which is perceived as difficult and complicated, is made easier by way of Diagrams and less confusing by way of Graphs. तो जो Economics का Subject हम लोग Difficult मानते हैं, वो Diagram और Graph की मदद से हमें बहुत आसान लगने लगेगा, और हम बहुत आसानी से समझा सकते हैं. दूसरा Importance ही है, कि बहुत सारे सालों का Trend, बहुत सारे Years का Trend एक ही Diagram या Graph की तुरों में पता चल सकता है. जैसे कि मैं आपको पोलू कि 1950 से लेकर 2020 तक हर 10-10 साल में इंडिया की GDP कितनी बड़ी है, percentage-wise. तो एक Simple Bar Diagram में हम लोग ये 70 सालों का Data, 10-10 Years का Distance लेकर हम एक ही Bar Diagram में ये बता सकते हैं, जिससे पता चलता है कि 70 साल में इंडिया की GDP कितनी बड़ी है. तो second, इस तरीके से population का भी बता सकते हैं, जैसे एक ही Bar Diagram में, cricket match में कौनसी ओवर में कितने रन आए है, ये एक Simple Bar Diagram में बता दिया होता है, जिस जो बार सबसे बड़ा होता है, उस ओवर में सबसे जादा रन आए होता है, और जिस बार में सबसे चोटा होता है, उसमें सब से कम रनाय होते हैं, तो trends of certain economic parameters over various years can be observed through a single diagram और a graph, तो बहुत सारे years का data, बहुत सारे years का trend, आप एक ही diagram या graph में बता सकते हो, कि हम कहां पर जा रहे हैं, हमारी दिशा कहा है, प्रोग्रेस कर रहे हैं, हम लोग डीगरोध कर रहे हैं, वो एक ही diagram या graph के तरू पता चल सकता है तीसरा यह है दोस्तो, कि हमारे देश में, हमारी economy में अलग-अलग sectors हैं, mainly three sectors है, primary जिसको agriculture sector बोलते हैं, secondary जिसको industrial sector बोलते हैं, और tertiary जिसको service sector बोलते हैं, हमारे देश के employment और national income में इन तीनों का contribution होता है अब कोई भी देश जब भी development की process में होता है, जैसे इंडिया developing country है, तो कोई भी देश जब developing phase में होता है, तो developing phase में उस देश में agriculture sector का contribution कम होते जाता है, और industrial और service sector का contribution, national income में और employment में बढ़ता जाता है अगर आपको ये समझा ना है, कि पहले हमारे देश में agriculture sector का proportion क्या था, industrial sector का और service sector का, और आज हमारे देश में सेनारियो क्या है, तो दो diagram, एक पहले का diagram, पाई diagram और फिर आज का पाई diagram, दो पाई diagram से हम comparison कर सकते कि कि किसका कितना percentage share बढ़ा है, और किसका कितना percentage share कम हुआ है तो तीसरा ये है, changes occurring in various sectors of the economy can also be easily understood, हमारी अर्थ व्यवस्था में जितने भी अलग-अलग क्षेतर है, उसमें कितना बदलाव आ रहा है, वो हम pie diagram के थुरू, या तो कोई भी और diagram के थुरू हम समझ सकते हैं, तो जो भी changes आते हैं economy में, वो हम diagram या graph के थुरू समझ सकते हैं चौथा ये है, कि एकी diagram में हम लोग देख सकते हैं, और अलग-अलग समय की, अलग-अलग sectors की, अलग-अलग प्रदेशों की, अलग-अलग groups और अलग-अलग class जो होते हैं, उनकी comparison हम बहुत आसानी से कर सकते हैं, वो diagram देख कर अलग-अलग समय में हमारी GDP कितनी है, हम उसकी comparison कर सकते हैं, अलग-अलग देशों की GDP कितनी है, अलग-अलग देशों की national income कितनी है, इसकी comparison भी हम diagram या graph के थुरू कर सकते हैं तो comparison करने के लिए भी ये use होता है फिफ्ट, जो diagram या graph की मदद से समझाने वाले को और समझने वाले को बहुत आसानी से समझ में आ जाता है जैसे कि economics के कुछ aspects जब बहुत ही difficult लगते हैं, जब इसमें बहुत सारा data होता है, तो अगर मैं आपको वो data बोल के बताओ, तो सायद आपको एतना interest नहीं होगा लेकिन अगर वो पूरा data में picture के थरू present करू diagram या graph के थरू, तो मुझे समझाने में बहुत आसानी होगी मेरा time भी बचेगा और मेरी महनत भी बचेगी, वैसे आपकी समझने में, समझने में आपका भी time बचेगा और आपकी भी महनत बचेगी तो इसलिए diagram और graph का सबसे बड़ा importance यही है, कि जब बहुत aspects आपको difficult लग रहे हो, जिसमें बहुत सारा data हो और अगर आप उसको diagram या graph के थरू present कर देते हो, तो समझाने वाले का समय और महनत भी बचता है, और जो समझने वाला है उसका भी समय और महनत दोनों बचता है जो समझाने वाला है, उसका भी समय और महनत बचेगा, और जो reader समझने वाला है, उसका भी समय और महनत बचेगा अब है last importance, sixth importance, certain difficult principles of economics are easy to understand with the help of diagrams and graphs जैसे कि economics में बहुत सारे principles होते हैं, बहुत सारे lows होते हैं, जिसको principles भी बोलते हैं, जैसे law of demand है, law of supply है, elasticity of demand है, elasticity of supply है ये सारे जो difficult principles हैं, वो diagram ये graph के थुरू हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं, जैसा कि आपने 11th commerce में पढ़ा होगा, बहुत सारे हम diagrams draw करते थे, और उसके थुरू हम लोग ये difficult principles समझते थे, तो दोस्तों ये थे, 6 importance, diagrams और graphs के, बहुत ही easy importance थे, एक बार मैं आपको revise कर देता पहला importance ये है, पहला importance ये है, diagram और graphs का, कि बहुत सारे सालों का जो trend है, वो आपको समझ में आ जाएगा, दूसरा importance ये है कि जो economics का subject हमें बहुत tough लगता है, वो बहुत आसानी से समझ में आता है, diagram और graph की मदद से, तिसरा, अलग-अलग sector में जो भी change होता है, वो change हम diagram या graph क की मदद से समझ सकते है, चोथा ये है कि अलग-अलग समय, अलग-अलग प्रदेश, अलग-अलग देशों की जो comparison है, वो एकी diagram या graph के तुरू कर सकते है, पाचवा importance ये है कि diagram और graph की मदद से कुछ difficult जो aspects होते है, वो आसानी से समझाने वाला समझा सकता है, और समझने वाल अब ये आसानी से समझ सकता है, और छठा importance लास्ट ये है कि कुछ difficult principles और theories चो होती है, वो diagram या graph के तुरू बहुत आसानी से समझ सकते है, तो आज का ये topic importance of diagram और graph आसा रखता हो आपको समझ में आया होगा, आसा रखता हो friends, आपको ये topic समझ में आया होगा, अगर आपको इ में मैं आपको reply दूँगा, और मिलते हम next video में next topic के साथ,